अल्लाह मचा देगा मैं। पुलिस तो क्या पूरा गवर्नमेंट को उड़ा देगा।
उसके नाम को सुनकर रूह कांप जाया करते थे। उसे देखकर अच्छे अच्छों के पसीने छूट जाया करते थे। घनी कटीली झाड़ियों वाला जंगल उसका आशियाना था। उसे याद करके जहन में खौफनाक तस्वीर उभर जाते थे। कभी भी कहीं से अचानक धमाके की आवाज़ आ जाती थी। आम इंसान तो छोड़ो, खुद पुलिस वाले भी बगैर अपनी पलटन के उसके इलाके में घुसने से परहेज करते थे। जी हाँ, ये ऐसा खौफ था जो साउथ में 20 सालों तक कायम था और इस खौफ का नाम था चंदन तस्कर veerappan. veerappan के खौफ का परचम भारत के साथ साथ विदेशों में भी लहराता था। इस वहशी दरिंदे को पकड़ने के लिए तीन तीन राज्यों के पुलिस पागलों की तरह 20 साल तक इसकी तलाश करती रहे। पुलिस ने इस पर पांच करोड़ का इनाम भी रखा था, लेकिन veerappan पकड़ में नहीं आया। तो आखिर कैसे इस खूंखार डाकू पर पुलिस ने काबू पाया? राज्य सरकारों ने क्या प्लानिंग की और कैसे इसका एनकाउंटर किया गया? आज इसी खौफनाक हकीकत की एक एक परत हम आपके सामने खोलेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए आखिर तक देखिएगा, जिससे आप veerappan की दरिंदगी की हर एक तस्वीर साफ साफ देख सकें। veerappan के नाम से कौन वाकिफ नहीं होगा। साउथ के जंगलों में इसकी तूती बोलते थे। इसके अपराध की कहानी की शुरुआत भी इन्हीं जंगलों से हुई थी। 18 जनवरी उन्नीस सौ बावन को कर्नाटका के गांव गोपीनाथम में पैदा हुए veerappan का पूरा नाम कूज मुनि स्वामी veerappan था, लेकिन ये veerappan नाम से ही कुख्यात हुआ। veerappan पैदा तो उन्नीस सौ बावन में हुआ था, लेकिन इसकी असली कहानी शुरू हुई 1970 में। veerappan ने एक चरवाहे परिवार में जन्म लिया था, इसलिए उसका बचपन जंगलों में ही बीता था। जंगल से उसका अच्छा याराना था, इसलिए बड़े होकर इसने जंगलों को ही अपना ठिकाना बनाया। ये बचपन में अपने पिता के साथ रहकर छोटे मोटे काम किया करता था, लेकिन बाद में अपने ही क्रिमिनल रिश्तेदार के साथ मिलकर इसने अपराध के रास्ते पर चलना शुरू कर दिया था। महज तेरह साल की उम्र में veerappan ने पहली बार जुर्म का दामन थामा था। इसने तभी से हाथियों का शिकार करना शुरू कर दिया था। इस खूंखार इंसान का निशाना भी काफी तेज था। वो जब हाथियों का शिकार करता तो उनके माथे के बीच में गोलियां मारता था। कहा जाता है कि इसका फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से झगड़ा हुआ और सत्रह साल की उम्र में ही इसने पहली बार एक सरकारी डिपार्टमेंट के अधिकारी का कत्ल कर दिया था। साल उन्नीस सौ बहत्तर में पहली बार पुलिस ने इसे गिरफ्तार किया था। veerappan धीरे धीरे जुर्म की दुनिया में अपने पांव पसारने लगा था। आलम यह था कि आगे चलकर हिंदुस्तान के टॉप क्रिमिनल्स में शामिल किया जाने लगा था। बीस सालों में veerappan के ऊपर एक सौ चौरासी कत्ल के मामले बने थे, यानी veerappan ने बीस सालों में एक सौ चौरासी लोगों को मौत के घाट उतार दिया था। और इन लोगों में ज्यादातर वो शामिल थे जो या तो पुलिस ऑफिसर्स थे या फिर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अफसर, जिनके ऊपर पुलिस की मुखबिरी करने का शक होता था। veerappan बस्ती में रहने वाले किसी भी आम इंसान को पुलिस के साथ घूमते हुए देख लेता तो उसे मार देता था। veerappan साधारण तरीके से लोगों की हत्या नहीं करता था, बल्कि काफी वहशी तरीके से वो लोगों का कत्ल करता था। veerappan किसी भी इंसान की हत्या करने के बाद उसके सर को काट देता था, क्योंकि सर को काटना उसका शौक था।
कहा जाता है कि वो पुलिस वालों के सर को काटकर उसे फुटबॉल की तरह खेला करता था। veerappan को मारने वाले के विजय कुमार ने एक इंटरव्यू में बताया था कि एक बार वन विभाग अधिकारी श्रीनिवास ने veerappan को पकड़ा भी था, लेकिन वो किसी तरकीब से भाग निकला। फिर कुछ दिनों बाद veerappan ने उसी अधिकारी को मौत के घाट उतार दिया था और उसके सिर को काट दिया था। इसकी दरिंदगी का आलम यह था कि साल उन्नीस सौ तिरानवे में एक बार वो पुलिस से घिर गया और जब उसे लगा कि उसकी बेटी के रोने की वजह से पकड़ा जा सकता है तो veerappan ने उसका गला ही घोट दिया था। एक सौ चौरासी लोगों को तो veerappan ने मौत के घाट उतारा ही था, साथ ही उसने 2000 हाथियों को भी मार दिया था। veerappan ने बड़े पैमाने पर जंगल में पेड़ों को काटकर चंदन की तस्करी की थे। कहते हैं veerappan ने करीब 10,000 टन चंदन की तस्करी की थी, जिसकी कीमत करीब ढाई करोड़ डॉलर आकी गई थी और सिर्फ हाथी के दांत से इसने 30 लाख डॉलर कमाए थे। veerappan की शादी साल उन्नीस सौ इक्यानवे में मुत्तु लक्ष्मी नाम की महिला से हुए थे। veerappan कुख्यात बदमाश तो था, साथ ही काफी चालाक भी था और आसानी से पुलिस को चकमा दे देता था। इतना ही नहीं, गिरफ्तार होने के बाद भी वो अपनी चालाकी से फरार हो जाता था। जैसे कहा जाता है, एक बार पुलिस ने veerappan को गिरफ्तार कर लिया। veerappan को जब पुलिस थाने लाया गया तो उसके दोनों हाथों में हथकड़ी लगे थे। veerappan ने पुलिस के सामने सरदर्द का नाटक किया और कहा उसे थोड़ा सा तेल चाहिए। जब उसके सामने तेल लाया गया तो उसने तेल अपने सर पे और हथकड़ी लगी कलाइयों पे लगाई और बस कलाइयां चिकनी होते ही हथकड़ी से बाहर आ गई और veerappan पुलिस की आंखों में धूल झोंक कर फरार हो गया। veerappan को पकड़ना लोहे के चने चबाने के बराबर था। veerappan को इस बात का जरा भी अंदाजा नहीं था कि वो पुलिस की एम्बुलेंस में सवार हुआ है। उसे एसटीएफ का ही एक आदमी चला रहा था। पुलिस बीच रास्ते में अपने शिकार के लिए घात लगाकर बैठे थे। तभी अचानक ड्राइवर ने रास्ते में एम्बुलेंस रोक दी और वो उसमें से उतरकर भाग गया। इससे पहले कि veerappan कुछ समझ पाता, पुलिस ने एम्बुलेंस पर चारों तरफ से फायरिंग शुरू कर दी, जिसमें veerappan मारा गया। बताया जाता है उसे दो गोलियां लगे थे, जिसमें एक सर और दूसरी आंख में लगे थे। इस तरह ऑपरेशन कोकून के तहत 20 मिनट के एनकाउंटर में veerappan को ढेर कर दिया गया था। कहा जाता है कि पुलिस veerappan को जिंदा पकड़ना नहीं चाहते थे। अगर वो पकड़ा भी जाता तो बाद में आसानी से छूट जाता। veerappan के मरते ही उसके गांव में जश्न मनाया गया, क्योंकि गांव वालों के लिए veerappan एक ऐसी दहशत थी जो न तो उन्हें चैन से जीने देती थी और न मरने। वो उनके लिए किसी दरिंदे राक्षस से कम नहीं था। veerappan की मौत के बाद उसे उसके गांव मूलाकुंडू में ही दफना दिया गया और इसकी मौत के बाद इस गांव को भी सरकारी कब्जे में ले लिया गया। इस तरह 20 साल तक चली खतरनाक तस्कर चंदन veerappan की तलाश 20 मिनट में हमेशा के लिए खत्म हो गई। तो दोस्तों, इसी के साथ वीडियो में फिलहाल इतना ही। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.